एक बार माँ पार्वती ने शिव जी से अमर कथा सुनाने को कहा और साथ ही सृष्टि के आदि रहस्यों को भी समझाने का की जिद करने लगी। हार कर शिव जी को उनकी बात माननी पड़ी, लेकिन उन्होंने भी एक शर्त रखी कि जो भी अमर कथा सुनेगा उसे यह कथा पूरी सुननी पड़ेगी, बीच में वह छोड़कर नहीं जा सकता। शिव जी ने कथा सुनानी शुरू की, लेकिन इससे पहले कि कथा पूरी होती माता को नींद आ गई। पार्वती को सोता देख शिव क्रोधित हो गए और उन्होंने कहा, तुम एक आदि शक्ति हो और फिर भी मनुष्यों की तरह तुम व्यवहार करती हो। यह सुनकर माँ को अच्छा नहीं लगा और उन्होंने शिव जी से कहा, अच्छा, मुझे प्राप्त करने के लिए अब आपको मनुष्य योनि में ही जन्म लेना पड़ेगा। इतना कहने के पश्चात वह अंतर्ध्यान हो गई। पार्वती के जाने के पश्चात शिव बहुत उदास रहने लगे। कई बार उन्हें याद भी किया, लेकिन वह आए तो कैसे। उन्होंने एक मछुआरे के मुखिया के घर में जन्म ले लिया था। समय बीतने के साथ साथ पार्वती जी अपने बाल्यावस्था से निकलकर युवावस्था में प्रवेश कर गईं। उनकी सुंदरता और बहादुरी बहुत प्रचलित थी। कई नवयुवा उनसे विवाह करने की इच्छा रखते थे। इधर शिव कई साल विरह में बिताने के बाद पार्वती को वापस लाने की सोची। उन्होंने अपने प्रिय नंदी को याद किया और एक लीला रची। शिव के कहे अनुसार नंदी ने एक विशालकाय मछली का रूप धारण किया और उसी नदी में चले गए जहां वह मछुआरे मछली पकड़ने आया करते थे। वहां नंदी ने मछली रूप में नदी में खूब उपद्रव मचाया। जब कभी भी उधर मछुआरे मछली पकड़ने जाते तो या तो नंदी महाराज जाल तोड़ देते या मछुआरों की नाव ही तोड़ देते और उन्हें वहां से भगा देते। सारे मछुआरे अपनी गुहार लेकर अपने मुखिया के पास पहुंचे। मुखिया ने उनकी बात सुनी और ऐलान करवा दिया कि जो भी कोई उस मछली को पकड़कर मेरे सामने लाएगा, मैं उसे पार्वती का विवाह कर दूंगा। इतना सुनने के बाद बहुत सारे नवयुवकों ने प्रयास किया, लेकिन कोई सफल न रहा। अंततः शिव ने मनुष्य रूप धारण करके मछुआरे के मुखिया के पास पहुंचे और उस मछली को पकड़ने की अपनी इच्छा जताई। जैसे ही वह नदी के पास पहुंचे, नंदी ने उन्हें देखते ही समझ गए कि यह मेरे इष्ट देव हैं और खुद को उन्होंने उन्हें समर्पित कर दिया। इस प्रकार शिव और पार्वती का पुनः विवाह हो गया। आप लोगों की वीडियो कैसी लगी कृपया कमेंट करके मुझे बताइएगा। साथ ही आप इस वीडियो में मेरे साथ बने रहे, इसके लिए आप सबका बहुत बहुत हृदय से धन्यवाद और जय हिंद दोस्तों।